रादे रादे दोस्तों कैसे हैं आप सब अच्छे होंगे और हम लेकर आए हैं एक ऐसी रेसिपी जो बहुत ही टेस्टी यमी होती है तिस त्यारों पे से बनाने में और भी मजाता है क्योंकि इसका टेस्ट इसका जो यमी-उमी मतब करते हैं ना कि देख करके ही मुँ में पा अच्छा और यह बिल्कुल रस मलाई जैसे लगती है तो उसके लिए सबसे पहले हमने लिए हैं सूजी और सूजी को हमने हलका हलका सब भूनने के बाद बिल्कुल लाल नहीं करना से भूना है और उसमें थोड़ा सा हम डालेंगे दूज हिसाब से थोड़ा करते हुई डा डो बन जाएगा बढ़ियासा इसको जब तक घुमाते चले जाए जब तक कि इसका मतब टाइट ना हो जाए सूजी और इतनी टाइट भी नहीं होने इतना करो कि बस इसके गोल गोल जिस लड़ू होते है ना इस टाइप के रोल बन जाए तो यहां पर मैंने फ्लेम डो मेरा अलमस्ट हो चुका है देखिए इसको खुब बढ़िया करके मैंने बना दिया है इसको थोड़ा सा और जब तक इसको पुरा हटाना लो मैं इसमें कड़ाई में से इसको लगातार घुमाते रहना क्योंकि लगने का हो रहाएगा इसका तो इसलिए देखिए अब ब समलाई टेप से कुछ बना रहे हैं तो उसके लिए हमें इसका वो भी चाहिए गोल भी अच्छा सा बनने के लिए जो मिठास भरा और जिसे कि इसमें डूब जाएं अच्छी तरह से तो वो सबसे में होता है इसका बनना और उससे बढ़के है कि हमारे जो मतब रोल बनाएं कि बन रहा है कि नहीं और अगर फटता है ना तो उसको बिल्कुल नहीं बनाओ कि वो फिर क्या है की फूर जाएगा कड़ाई में डलने के बाद सारे ड़ने के बाद तो अब हमें इसमें डाल दी है केसर और थोड़ी सी लाइची पावडर और शुगर डाल देंगे और रबड़ी है वो तो बिल्कुल यह समझे लिए कि हम रस्मलाई ही खा रहे हैं तो इसकी जो जान है वो यह रबड़ी ही है रस्मलाई की तो देखिए यहां मेरा डो तयार हो चुका है और इसके मैं बारिक-बारिक से रोल बना दूँगी पहले मैं सुचा कि सलो थोड़ा सा और वैसे कर देती हूं स्लेंड्रेकल में लेकिन पर मैंने सर्कल में ही कर दिया और इसको हल्क असा जिसे फटे ना इसको राव राव में घुमाते चलेगे मुझे की ज़रुत नहीं पड़ रहे है इसमें पर यह है कि अगर किसी कटाइट बनता है तो आप लोग ही उज़ क आप सकते हैं तो यह मैंने बना लिए है थोड़े से इसके रोल बना करके मैं साइड में रख दूंगी क्योंकि इसमें ही ध्यान रखना है कि यह फटेना तो फिर यह बिकार हो जाएंगे उसमें डलने के बाद कढ़ाई में तो यह वह वहला टेस्ट नहीं आएगा पुरा जो रोल हो फट करके साइड में फैल जाएगा तो इसलिए वन्वाइमन मैंने सारी रोल बना करके रेडी कर लूँगी यह देखिए इस तरह के बिल्कुल सॉफ्ट और बिल्कुल इसके लगेगा जैसे मतलब हमने गी का यूज किया लेकिन इसमें गी का यूज नहीं किया हु और कहीं से न फटे हैं न तिल्के हैं कुछ भी नहीं हुआ है और मेरे रोबल कुल तन रडी वचुके हैं अब हमें जो देखना है वह देखना है कि हमारा जो दूद है वो थोड़ासा क्वांटिटी में कम रहा जाए कि कि तभी रबडी बनती है हमें रबडी का ही ध्यान कि हमें रबड़ी बनानी है तो मन केजी मैंने इसमें दूट डाला है यह प्यूर मलदा फुल क्रीम था और इसको थोड़ा सब मैं कंटीनी चलाऊंगी कि चलाते रहने से लगने का डर नहीं रहता कड़ाई में नीचे तो अब देखिए यह आ चुका है उबाल बिलकुल और एक ध्यान रखना है कि जब बिलकुल और जाए ना न तभी पीसिस डालने हैं इसके अंदर रोड डालने हैं कि ठंडे दूद में डालोके तो यह बेकार हो जाएंगे नीचे बिलकिन जाए लेकिन वर्डते दूद में बिलकुल बाला खोलता रहेगा तभी हमें यह डालने तो समझो कि आपकी जो रस्मलाई पेटा है वह खराब हो चुगी है तो अब देखते हैं कि हमारी आती है कि नहीं आती है और यह मेरी सारे डिप हो चुगे हैं लगबग तो मेरी मातर में ज्यादा बन गए थे पर यह है कि उनके अंदर असच चला जाता है ऐसी बात नहीं है और के बार ऐसा होता है कि आप बेकिंग पाउडर भी डाल सकते हैं इसके अंदर यह दो तीन चीजों का ध्यान रखना है आप पेठा बनाते हैं तो यह थोड़ा सा मैं हलका हलका चलाओंगी ताकि वह बीच में आ जाए स्पेस में और मैंने सब को सर्कल गोल गोल ही बनाया सर दोभा आगी है कि नहीं आई है कि वह तभी आती है उपर जमन में अब्साइब जाता दोध मिक्स हो जाता तब उपर तैयार ने लगती है तो देखते हैं मेरी कितने देर में आएगी तो वैसे मेरी डड़ी हो चुकी है और बॉइल हो चुका है दूद तूद पुरा मैंने तेज गरम किया वा था लेकिन अभी डलने की वज़े से थोड़ा सा ठंडा हो गया दूद लेकिन अब इसमें बॉइल आ जाएगा दुबार अब होनते हैं न उसको चितना चलाते हो तो नहीं उसमें रबड़ी बनकर रेड़ी होती है वैसे ही आएगी बनेगी तो फ्रेंड्स ये बिलकुल ऐसे ही लगते हैं जैसे हमने रस्मलाई खाई हो तो आप देखिएगा बताईएगा और इस होली पाज़रू ट्राइकिजि कि आपकी जो रबड़ी सोजी पेठा है वो कैसी बनी है तो देखिए मेरे थोड़े थोड़े से उपर आने शुरू हो गए हैं और धीरे धीरे सारे ही उपर आ जाएंगे तो इस तरह से ये एक अच्छी और टेस्टी देखे सारे आ गए हैं उपर और दोध पुरा उबल र अच्छी पेठा रसमलाय रेडी हो चुकी है यमी यमी देखिए और आप भी बताईएगा कि कैसी लगी और आईए खाईए और जो लोग नहीं आ सकते हैं वह जरू ट्राइए कि जिएगा इस रेसिपी को और में साथ जरू शेयर किजिएगा कि हमारी ऐसी बनी है या मेरी वीडियो मेरी इस रेसिपी में कुछ कमी हो तो वह भी बताईएगा तो फ्रेंट मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई हैव नाइस दे